आपने फसलों के चयन की बात कही थी कि उसमें सुविधा मिलती है, किस तरीके से फसलों के चयन में सुविधा मिलती है?
जी हाँ। जी हाँ। निधि जी, अगर हम मिट्टी की जाँच कराते हैं तो उसमें कई प्रकार की जांचें होती हैं। मिट्टी में ऊसर है या मिट्टी सामान्य है, ठीक है, अगर मिट्टी सामान्य है तो उसमें हम कोई भी फसल उगा सकते हैं, पर अगर मिट्टी में ऊसर की समस्या है तो उसमें हम केवल उन्हीं फसलों को उगाना चाहिए जो ऊसर से सहनशील हों।
जी।
उसमें उनको सरसों, गेहूं की फसल उगानी चाहिए। और अगर ऊसर की समस्या और ज़्यादा है तो उसमें जौ की तरफ जाना चाहिए।
जी। कैसे जांच कराएं इस चीज़ की? क्या तरीका होता है कि आ, क्या खुद ही जांच की जा सकती है अपने घर में? कुछ देसी तरीके होते हैं या प्रयोगशालाओं में इसको भेजना पड़ता है?
किसान भाइयों, अपनी मिट्टी की जांच कराने के लिए राज्य के प्रत्येक जिले में प्रयोगशालाएं हैं। इसके अतिरिक्त कुछ सत्रह पंचायत समितियों पे प्रयोगशालाएं पंचायत समितियों पर भी कार्यरत हैं। जैसे मसलन जयपुर जिले में दूदू, चाकसू और शाहपुरा में भी प्रयोगशालाएं खुली हुई हैं और वो भी मिट्टी की जांच कर रही हैं। इसके अतिरिक्त जिला मुख्यालय पे भी आप जा सकते हैं मिट्टी की जांच कराने, प्रयोगशालाएं उपलब्ध हैं।
अच्छा।
मिट्टी का नमूना लेना बहुत ही महत्वपूर्ण है और अगर नमूना सही विधि से नहीं लिया जाए तो मिट्टी परीक्षण किसी लाभ का नहीं होता है। तो मिट्टी का नमूना लेने के लिए किसान भाइयों को अपने एक खेत से आठ दस जगह से नमूना लेना चाहिए और आठ दस उन्हें स्थान चयनित करने चाहिए और प्रत्येक स्थान पर जो अपनी सामान्य फसलें हैं उनके लिए जीरो से पंद्रह सेंटीमीटर का खड्डा खोदना चाहिए। इसमें सर्वप्रथम ऊपर जो ज़मीन के ऊपर, जो भूमि के ऊपर जो घास फूस है, कंकड़ पत्थर हैं, उनको एक तरफ हटा के और वहाँ एक खुरपी या फावड़े से एक वी, अंग्रेजी के वी आकार का गड्ढा खोदना चाहिए। इस इस प्रकार का, इस प्रकार का वी आकार का गड्ढा खोदना चाहिए जिसमें ऊपर से नीचे तक की गहराई पंद्रह सेंटीमीटर हो। उसके बाद उसकी एक एक साइड में एक इंच मोटी परत काट लेनी चाहिए, दोबारा खुरपी या फावड़ा मार के। अब वो मिट्टी हमें इकट्ठी कर लेनी है। वो सभी आठ दस जगह से वो मिट्टी हमें इकट्ठी करनी है। उसके बाद इस मिट्टी को साफ फर्श पर फैला मिलाना है, मिक्स करना है। मिक्स करके और उसका एक सर्कल बनाना है, गोला बनाना है। उस गोले के हमें चार भाग करने हैं। उसमें उन चार भागों में से आमने सामने के भाग को हम फेंक देते हैं और आमने दूसरे आमने सामने के भागों को हम फिर मिलाते हैं और फिर मिलाकर फिर एक गोला बनाते हैं। इस बार ये गोला छोटा बनता है क्योंकि मिट्टी आधी रह जाती है और इस तरह से निरंतर करते जाते हैं जब तक कि हमारे पास अंत, अंत में आधा किलो मिट्टी नहीं बच जाए।
और इस आधा किलो मिट्टी को हम, हमें सूख, सूखी साफ थैली में भरकर और अपना जो पूर्ण किसान का विवरण है वो लिख के और प्रयोगशाला को भेजना चाहिए।